Hello everyone, welcome to our channel. आज जो हमारा टॉपिक है आज का वो है यूपीएस। यूपीएस मतलब uninterrupted power supply, बिना रुके पावर को सप्लाई देता है ये, ठीक है, हमें पावर देता है। इसमें हम लोग बहुत सारे टॉपिक को कवर करेंगे, जैसे what is UPS, UPS क्या है, टाइप ऑफ यूपीएस, यूपीएस के कितने सारे टाइप होते हैं। टाइप में हमारा एक हो जाता है online UPS, offline UPS, line interruptive UPS, ठीक है। तो ये जो हमारा है ये सारे टॉपिक्स हैं, इन सबको कवर करेंगे। इवन हम ये भी देखेंगे यूपीएस का ब्लॉक डायग्राम वगैरह। तो चलिए आगे स्टार्ट करते हैं। ये है हमारा यूपीएस का ब्लॉक डायग्राम। यूपीएस के ब्लॉक डायग्राम को जानने से पहले अच्छा होगा कि हम यूपीएस के बारे में थोड़ा जान लें, बेसिक। तो जैसा हम जानते हैं कि वर्तमान समय में अधिकतर इलेक्ट्रिकल उपकरण एसी मेन सप्लाई द्वारा स्वचालित होते हैं। जब एसी मेन सप्लाई रुक जाती है या किसी तरह से वो अवरुद्ध हो जाती है तो इन उपकरणों का जो संचालन होता है, जो ऑपरेशन होता है, वो रुक जाता है और इसके द्वारा किए जाने वाला कार्य भी बीच में ही रुक जाएगा। अगर वो उपकरण ही काम करना बंद कर देगा तो उसके द्वारा अगर कोई कार्य हो रहा है तो वो भी बीच में ही रुक जाएगा। इसलिए ये काम लगातार चलता रहे, बीच में रुके ना, तो उस जगह पे हम लोग यूपीएस का यूज़ करते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, बिना बिजली को रोके, बिना power supply रोके हमें उपकरण को जो भी पावर चाहिए होता है वो देता रहता है। दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि यूपीएस जो है वो एक इलेक्ट्रिकल उपकरण है, है ना, जो कि मेन सप्लाई अवरुद्ध हो जाने पे, रुक जाने पे, ठीक है, हमें इमरजेंसी में power supply देती है। यूपीएस का जो मुख्य रूप होता है ना, मतलब मुख्य रूप से हम लोग इसको कंप्यूटर डाटा सेंटर तथा टेलीकम्युनिकेशन में इन, इस टाइप के जैसे भी उपकरण है ना, इन सब में ज़्यादातर हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। मेन बड़े बड़े चीज़ों के लिए हम लोग यूपीएस, बड़े बड़े उपकरण के लिए हम लोग नहीं यूज़ करेंगे यूपीएस का, ठीक है। कंप्यूटर वगैरह इन सब चीज़ों के लिए हम लोग यूपीएस का यूज़ करते हैं। तो अब आते हैं हम यूपीएस के ब्लॉक डायग्राम में। यूपीएस का ब्लॉक डायग्राम जैसा कि मैंने इसमें दिखाया हुआ है, इसमें है इनपुट power supply, ठीक है, यहाँ से इनपुट जाता है एसी मेन सप्लाई से। रेक्टिफायर चेंजर है, स्टैटिक ट्रांसफर स्विच है, इसमें इन्वर्टर एक लगा होता है, बैटरी लगा होता है, देन फिर लोड रहता है। तो एक एक करके एक एक पार्ट के बारे में हम लोग जानते हैं। यूपीएस में एक स्टैटिक ट्रांसफार्मर स्विच होता है जो कि मैंने आपको बताया, एक रेक्टिफायर होता है, ये भी मैंने आपको बताया, एक इन्वर्टर होता है, ठीक है, एक बैटरी भी होता है, ठीक। इतने सारे पार्ट जो होते हैं ये ब्लॉक डायग्राम के अंदर आपको मेनली दिखाया गया है, ये ब्लॉक डायग्राम का, ठीक है। टाइप ऑफ यूपीएस आएगा तो उसमें पार्ट थोड़े बहुत इधर उधर होंगे, तो हम देख लेते हैं पहले जो इनपुट power supply है ना, मेन power supply, उसको देख लेते हैं, ठीक है। तो मुख्य जो यूपीएस है, तो इसमें हम लोगों ने देख रहा था जैसे कि एसी मेन सप्लाई हुआ, बैटरी हुआ, ये सब पावर सोर्स के रूप में ही हम लोग यूज़ करेंगे। तो मेन हम जानते हैं कि पावर सोर्स आखिर होता क्या है, ठीक है। तो मेनली जो होता है वो इनपुट में जो एसी दी जाती है, जो एसी सप्लाई होता है, उसको पावर स्रोत के रूप में हम लोग उपयोग करते हैं। जो भी इनपुट में हमें पावर मिला, जो एसी मिला, उसको हम लोग कहेंगे कि ये पावर स्रोत है, ठीक है। परंतु इनपुट सप्लाई के अवरुद्ध हो जाने पर, जैसे इनपुट सप्लाई में अगर हमें एसी मिल रहा है और वो रुक गया या किसी कारणवश हमें इनपुट में एसी नहीं मिल रहा है, तो हम बैटरी से power supply लेते हैं, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ हमारा एक तरह से पावर सोर्स की तरह काम करती है यूपीएस में, ठीक है। अगर एसी मेन सप्लाई है तो हम ये कह सकते हैं कि ब्लॉक डायग्राम यूपीएस का मेन मेन पार्ट हम बता रहे हैं, मेन चीज़ मेन में हमारा ये आ जाएगा कि एसी जो है वो हम उसको प्राइमरी स्रोत मानते हैं, ठीक है, और पावर सोर्स का, और बैटरी को हम लोग सेकेंडरी सोर्स मानते हैं पावर स्रोत के लिए, ठीक है। बैटरी जो है वो डीसी देती है, और अगर हम लोग इनपुट में एसी लेते हैं तो एसी तो आप समझ ही रहे हैं कि एसी अल्टरनेटिव करंट, लेकिन बैटरी से जो हमें मिलता है आउटपुट वो हमें डीसी रहता है। तो अब डीसी तो डीसी से उपकरण तो चलेंगे नहीं, क्योंकि अधिकांशतर उपकरण जो भी उपकरण है वो सारे के सारे एसी से चलेंगे। तो बैटरी के बाद एक इन्वर्टर सर्किट लगा रहता है। इन्वर्टर सर्किट क्या करता है इसमें कि हमारा इन्वर्टर जो डीसी पावर मिलता है उसको एसी में कन्वर्ट करता है, ठीक। इसके अपोजिट जो रेक्टिफायर सर्किट साइड में लगा हुआ है वो क्या करता है, वो एसी जो उसे मिलता रहता है उसको एसी से डीसी में कन्वर्ट करता है। तो मतलब हम ये बता सकते हैं कि स्टैटिक ट्रांसफ़र स्विच जो होता है वो कंट्रोलिंग का काम करता है, ठीक है। जैसे ही इनपुट power supply हमें मिला, यहाँ साइड में देखिए आप, ठीक है, मैं दिखा रही हूँ आपको। जैसे ही हमें यहाँ से इनपुट सप्लाई मिला, ये जाएगा रेक्टिफायर के पास। रेक्टिफायर क्या करेगा, इसे रेक्टिफाई करेगा। रेक्टिफायर का काम क्या हुआ कि ये जो भी इसे एसी मिल रहा है, एसी को वो डीसी में कन्वर्ट करेगा, ठीक है। और जैसे डीसी में इसे इधर कन्वर्ट करेगा, ये इधर से रेक्टिफायर से ये यहाँ आएगा और बैटरी चार्ज होता रहेगा, ठीक है। बैटरी से हमें क्या मिलता है, डीसी, ठीक है। अब लोड डीसी तो लेगा नहीं, लोड डीसी तो लेगा नहीं, तो ये क्या करता है, बैटरी के बाद एक इन्वर्टर सर्किट लगा होता है, ठीक है। इन्वर्टर सर्किट क्या करता है, ये डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, ठीक। जब ये डीसी को यहाँ पे हमें फिर मिल गया एसी, ठीक, जब यहाँ हमें एसी मिल गया तो ये एसी लोड को मिल सकता है और ये उपकरण स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर हमने क्या समझा, यही समझा कि इन यहाँ से हमें यहाँ एसी मिला, ये क्या किया, एसी को डीसी में कन्वर्ट किया, यहाँ पे बैटरी यहाँ पे यहाँ यहाँ डीसी हो गया, ठीक है। इससे जो आउटपुट मिलेगा वो भी हमें डीसी मिलेगा। बट क्या करता है, जब ये डीसी यहाँ तक पहुँचता है तो इन्वर्टर क्या करता है, ये डीसी को एसी में कन्वर्ट करेगा, तो हमें यहाँ पे एसी मिल गया और ये फिर लोड को मिल जाएगी। इस तरह से कुछ यूपीएस का ब्लॉक डायग्राम है, ठीक। और इसमें जो ये स्टैटिक ट्रांसफ़र स्विच होता है, ये स्टैटिक ट्रांसफ़र स्विच होता है, ये क्या करता है, तो ये कंट्रोलिंग का काम करता है। इसको कह सकते हैं कि ये एक नियंत्रण युक्ति है, ठीक है। जब भी प्राइमरी, जो प्राइमरी स्रोत है power supply का, वो रुक जाता है तो ये जो सेकेंडरी सोर्स होता है ना, उससे वो पावर लेकर के लोड को देता है।
सपोज़ यहाँ एसी जो हमें मिल रहा है इसको हम लोग बोलेंगे कि ये प्राइमरी है, ठीक है, प्राइमरी सोर्स है। ये जब हमारा अवरुद्ध हो जाएगा तो ये स्टैटिक ट्रांसफार्मर स्विच क्या करेगा, फिर इस बैटरी से लेगा पावर और फिर लोड को देगा, ठीक है। तो ये ये स्टैटिक ट्रांसफार्मर स्विच जो होता है वो कंट्रोलिंग का काम करता है, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग टाइप ऑफ यूपीएस। यूपीएस क्या, यूपीएस के कितने टाइप होते हैं? तो जो बेसिक वर्किंग के आधार पर हम लोग देखें तो इसमें तीन टाइप होते हैं, online UPS, offline UPS और Line Interruptive UPS, ठीक है। तो हम लोग पहले देख लेते हैं यूपीएस में कौन-कौन से जो टाइप होते हैं उनके बारे में एक करके जान लेंगे। एक और चीज़, टाइप ऑफ यूपीएस में on the basis of input supply. इससे पहले हमने देखा था यूपीएस का टाइप ही देखा था, लेकिन किसके बेस पे, वर्किंग के बेस पे। वर्किंग के बेस पे कितने सारे यूपीएस होते हैं हमारे, ऑनलाइन हुए, ऑफलाइन हुए और Line Interruptive UPS हुए, ठीक है। और इनपुट सप्लाई के आधार पे हमारे कितने सारे यूपीएस हो गए, एक सिंगल फेज यूपीएस सिस्टम हो गया, एक थ्री फेज यूपीएस सिस्टम हो गया, ठीक। हम लोग अभी जो देखने वाले हैं वो हम लोग देखेंगे online UPS के बारे में। वर्किंग के आधार पे कितना बोला था मैंने, online UPS, offline UPS और Line Interruptive UPS, ठीक है। तो अभी जो हम लोग देखेंगे ये ब्लॉक डायग्राम है, ये है online UPS का। online UPS आखिर काम कैसे करता है, इसका क्या प्रोसेस है।
Online UPS में मेनली हम ये बता सकते हैं, ठीक है, एक छोटा सा एक मैं जल्दी से बता देती हूँ आपको कि इससे जो कहते हैं, हाँ पहली बात कि online UPS में इसका बहुत सारा नाम भी है online UPS का, बहुत सारे अलग अलग नामों से इसे जाना जाता है, जैसे डबल कन्वर्जन यूपीएस यहाँ पे नीचे में लिखा हुआ है, ठीक है, और इसे हम लोग वास्तविक यूपीएस भी कहते हैं। इस प्रकार का यूपीएस में ना दो पावर स्रोत होते हैं। दो पावर स्रोत it means एक हमारा हो गया एसी मेन सप्लाई और एक हो गया हमारा बैटरी। तो इसमें दो पावर स्रोत होते हैं, एक ट्रांसफ़र स्विच भी होता है, ठीक है। और जिस तरह से देखिए ये हुआ ट्रांसफ़र स्विच, ये क्या करता है, कंट्रोलिंग का काम करता है। तो इसमें जो मेन काम है वो होता है बैटरी का ही। इसका जो मेन पावर सोर्स होता है, हम लोग प्राइमरी के लिए दो सोर्स हुआ, ठीक है, तो हम लोग एक प्राइमरी यूज़ करेंगे, एक सेकेंडरी यूज़ करेंगे। तो जो प्राइमरी सोर्स होता है ना वो वो पावर सोर्स बैटरी होता है इसमें, ठीक है। और सेकेंडरी जैसे जो दूसरा पावर सोर्स हुआ वो हमारा हुआ एसी मेन सप्लाई, ठीक है। एसी मेन सप्लाई जब हमें यहाँ मिलता है, एसी मिलता है, रेक्टिफायर ये यहाँ आया करंट, ठीक है। ये एसी मेन सप्लाई से जब ये अल्टरनेटिंग करंट यहाँ आया तो रेक्टिफायर का काम किया था, पहले भी मैंने बताया था रेक्टिफायर क्या करता है, ये एसी को डीसी में कन्वर्ट करेगा। तो हमें यहाँ से यहाँ डीसी मिल गया, बैटरी में डीसी मिल गया है, ठीक है। यहाँ पे हमें क्या मिला, डीसी, ठीक है, डीसी यहाँ पे मिल गया हमें। यहाँ पे क्या था, एसी था, इसके आउटपुट में हमें मिला डीसी, यहाँ पे डीसी हो गया। अब बैटरी से जो आउटपुट निकलेगा वो भी डीसी रहेगा। इन्वर्टर क्या करता है, ये क्या करता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करेगा और फिर हमें यहाँ लोड को मिल जाएगा।
तो इसमें जो पावर स्रोत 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 रहता है ना, वो डायरेक्ट ऐसे ऐसे जाकर के, मतलब ये बैटरी से ही लोड को मिलता है, ठीक है। डायरेक्ट एसी हमारा लोड के पास नहीं जाता है, बैटरी से होते हुए ही जाएगा। तो जब एसी ऑन, मतलब एसी मेन सप्लाई हमें मिलता रहता है, पावर स्रोत ऑन रहता है एसी का, तो हमें डायरेक्टली बैटरी के पास आता है और हमें मिलता जाता है। इसके साथ साथ बैटरी जो है यहाँ पे वो चार्ज भी होते रहती है। जब ये एसी मेन सप्लाई अवरुद्ध हो जाता है, जब नहीं रहता है, तो क्या कहता है कि यहाँ जो बैटरी जो चार्ज हुआ रहता है पहले से, वो फिर अपना आउटपुट इधर देते रहती है। मतलब कि कहीं पे भी किसी तरह का कोई स्टॉपेज नहीं होता, लोड को ऑलवेज पावर मिलते रहता है, ठीक है। तो इसमें जो इसका मेन जो एग्जाम में जो मेनली पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि Online UPS में प्राथमिक पावर स्रोत किसे कहते हैं। तो प्राथमिक पावर स्रोत इसमें क्या हुआ, पहला इसमें हो गया बैटरी, ठीक है, और जो सेकंड हो गया हमारा वो क्या हो गया, एसी मेन पावर, ठीक। क्योंकि इसमें डबल प्रकार का कन्वर्जन होता है इसलिए इसे डबल कन्वर्जन UPS कहते हैं, ठीक है। इसका हम ब्लॉक डायग्राम जैसे कि अगर एसी नहीं रहा तो फिर कैसे बनेगा वो दिखा रहा है आपको, ठीक है। अगर एसी सप्लाई अवरुद्ध रहा, अगर नहीं रहा तो फिर क्या होगा, ये बैटरी से होते हुए डायरेक्ट इन्वर्टर होते हुए आपको लोड को मिल जाएगा पावर, ठीक है। मतलब मेन जो इसमें होगा क्या होगा, इसका एक ही क्वेश्चन बनता है, वो मेन क्वेश्चन यही है कि Online UPS में प्राथमिक स्रोत कौन सा होता है। तो प्राथमिक स्रोत इसमें बैटरी होता है और जो सेकंड वाला स्रोत होता है वो होता है एसी मेन सप्लाई। हम अब देखते हैं दूसरा offline UPS. Offline UPS आखिर होता क्या है। एक और चीज़ Online UPS में छूट गया है, वो है कि एक मेन पॉइंट आता है इसमें ट्रांसफ़र टाइम। ट्रांसफ़र टाइम आखिर होता क्या है, तो मेन जो सप्लाई होता है एसी मेन सप्लाई, उससे बैटरी में स्विच होने में जो टाइम लगता है, जैसे एसी मेन सप्लाई अवरुद्ध हो गया तो बैटरी से हमें आउटपुट मिलेगा लोड को, है ना। तो इसमें जो टाइम लगता है जब एसी मेन कट हो जाता है और फिर बैटरी से हमें लोड को पावर मिलने लगती है, तो उसमें जो टाइम जो लगता है एक से दूसरे में कन्वर्ट होने में जो टाइम लगता है उसको हम लोग बोलते हैं ट्रांसफ़र टाइम। क्योंकि ये Online UPS है तो इसका मेन पावर स्रोत क्या हुआ, बैटरी हुआ, ठीक है। तो इसमें ट्रांसफ़र टाइम नहीं होता है Online UPS में। आपको एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा हमेशा एग्जाम में कि कौन सा ऐसा UPS है जिसमें कि ट्रांसफ़र टाइम नहीं होता है या फिर जिसका ट्रांसफ़र टाइम उच्च होता है, तो हम उस समय लगाएंगे Online UPS, ठीक है। अब देख लेते हैं हम लोग offline UPS. Offline UPS का ये ब्लॉक डायग्राम है। सारे UPS का वर्किंग लगभग एक ही जैसा है, थोड़ा बहुत चेंजेस है। वो ये चेंजेस आती है कि किसका प्राथमिक स्रोत क्या है, किसी का बैटरी होगा और किसी का main AC supply first source होगा पावर के लिए, ठीक है। तो Offline UPS के लिए हम लोग देख लेते हैं।
इस यूपीएस में जो मेन पावर सोर्स होता है वो हमारा होता है एसी मेन सप्लाई। तो इसका वर्किंग कुछ इस तरह से है कि जब हमें एसी मेन सप्लाई मिलती है यहाँ से, ठीक है, तो जब एसी मिलती रहती है तो स्पाइकल प्रोटेक्टर के पास जाती है एसी, ठीक है। ये क्या करता है, लोड को जितने भी दोष वगैरह होते हैं ना उन सबसे ये दूर रखता है, सुरक्षा देता है, ठीक है, तो प्रोटेक्ट करता है ये लोड को। देन फिर फिल्टर के पास आता है, ठीक है। फिल्टर क्या करता है हमारा, ये जितने भी नॉइस वगैरह होते हैं, लाइन नॉइस, उन सबको रिमूव करता है, हटाता है, और हमें यहाँ लोड को आउटपुट मिल जाता है ट्रांसफ़र स्विच से होते हुए जाके। लेकिन जब एसी, जो ये मेन सप्लाई एसी था, ये नहीं मिलता है, ये बंद हो जाता है, ठीक है। तो जब एसी जो मेन सप्लाई है हमारा, वो हमारा बंद हो जाएगा, यहाँ से आने वाली एसी जो है, ये एसी मेन सप्लाई, ये जब अवरुद्ध हो जाएगा, जब बंद हो जाएगा, तो क्या होगा कि हमारा जब ये एसी मिलता रहता है तो इधर से ये रेक्टिफायर में आता रहता है, ठीक यही प्रोसेस होता है। रेक्टिफायर क्या करता है, एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है, यहाँ पे बैटरी चार्ज होता रहता है, ठीक है, और फिर बैटरी से इन्वर्टर में इधर से जा करके हमें यहाँ से आउटपुट मिल जाता है। तो ये कब होता है, यहाँ का काम तो रेगुलर बना हुआ रहता है, जैसे कि यहाँ से पावर इधर से जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, लोड को काम दे रहा है, और साथ साथ यहाँ से ये बैटरी भी चार्ज होता जा रहा है। लेकिन जैसे ये एसी मेन सप्लाई कट, ये बैटरी अपना काम करना शुरू कर देता है। ये क्या करता है, इन्वर्टर को देता है, इन्वर्टर क्या करता है, डीसी को एसी में कन्वर्ट करता है, और फिर ये ट्रांसफ़र स्विच से होते हुए लोड को मिल जाता है पावर, ठीक है। तो ये जो जितना भी प्रोसेस होता है, ये सारा प्रोसेस offline UPS में होता है। हाँ, जो ये एसी मेन सप्लाई से बैटरी में आने में जो टाइम लगता है ना, इसी को बोलते हैं ट्रांसफ़र टाइम, जो कि online UPS में ट्रांसफ़र टाइम जो था बहुत कम था, या फिर ये कह सकते हैं कि बहुत उच्च ट्रांसफ़र टाइम होता है। हाई ट्रांसफ़र टाइम किसका हो गया, online UPS का। हाई मतलब अच्छा, ठीक है, अच्छा कौन सा यूपीएस हो गया, ट्रांसफ़र टाइम किसका अच्छा हुआ, तो online UPS का, ठीक है, क्योंकि उसका सबसे कम रहता है। ट्रांसफ़र टाइम जितना कम रहेगा वो उतना अच्छा कह सकते हैं कि उसका ट्रांसफ़र टाइम जिसका जितना कम रहेगा वो उतना उच्च यूपीएस माना जाता है और अच्छा माना जाता है, क्योंकि वो शिफ्ट होने में टाइम कम लग रहा है तो लोड को जल्दी पावर मिलेगा, है ना, किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। और offline UPS में थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है, मतलब हम ये कह सकते हैं कि माइक्रो सेकेंड, माइक्रो सेकेंड तक टाइम लग सकता है, मिली से माइक्रो सेकेंड तक का टाइम लगता है ट्रांसफ़र होने में, ठीक है। और ये बहुत ही मेन पॉइंट होता है ट्रांसफ़र टाइम, ये बहुत ही मैटर करता है। यदि बैटरी चार्ज मतलब चार्ज है, ठीक है, और इन्वर्टर के थ्रू हमें आउटपुट मिल रहा है, तो ऐसा नहीं है कि ट्रांसफ़र टाइम अगर इसका थोड़ा सा ज़्यादा है, मिली से माइक्रो सेकेंड है, तो लोड को वहाँ पे जो लोड रहेगा वो काम करना बंद कर देगा, देन फिर उसको इतने सेकंड बाद पावर मिलेगा और फिर से वो काम करना शुरू करेगा, नहीं, तब क्या कहें, ये बहुत तुरंत का काम होता है, आपको पता तक नहीं चलेगा और आपका यूपीएस वो काम करता रहेगा, पावर देता रहेगा लोड को, और वो लोड अपना जो भी है वो प्रोसेस करता रहता है। ये बहुत जल्दी हो जाता है। ये हमारा offline UPS when तब का है जब हमें एसी मेन सप्लाई जो होता है ये अवरुद्ध हो जाता है। तो हमने बताया ना एसी मेन सप्लाई जो है ये अवरुद्ध हो गया, तो ये तो प्रोसेस होता रहता है कि यहाँ पे रहता है हमारा रेक्टिफायर लगा हुआ, ठीक है। रेक्टिफायर क्या करता है, बैटरी को चार्ज करता रहता है, ठीक है। और बैटरी जब एसी मेन सप्लाई हमारा कट हो जाता है तो ये बैटरी क्या करता है, इन्वर्टर के थ्रू होते हुए लोड को, है ना, लोड को पावर दे देती है। तो ये हो गया तब का डायग्राम जब एसी मेन सप्लाई ऑफ हो जाता है, ठीक है। अब हम लोग देखेंगे Line Interactive UPS. इस यूपीएस का जो ब्लॉक डायग्राम है वो ऑनलाइन और offline UPS से कुछ डिफरेंस है इसमें, और डिफरेंट ये है कि इसमें किसी तरह का इन्वर्टर और रेक्टिफायर अलग-अलग नहीं रहता है, इसमें इन्वर्टर और कन्वर्टर का यूज़ किया जाता है। तो ये उसमें जो उन दोनों का पार्ट अलग-अलग था वो इसमें नहीं है, तो ये थोड़ा सा कुछ अलग है। बाकी बात प्रोसेस सबका सेम है, सबका एक ही काम है, बिना रुके लोड को पावर देते रहना, ठीक है। तो हम लोग अभी देखेंगे Line Interactive UPS के बारे में।
Line Interactive UPS में क्या होता है कि इसका जो डिज़ाइन है, जो भी जैसे मैंने बताया अभी तुरंत ही कि online UPS और offline UPS से थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है। इसमें क्या होता है ना कि बैटरी जो चार्जर होता है वो इन्वर्टर और नॉइज़ फिल्टरिंग, जैसे पिछले में था battery charger inverter noise filtering ये सब चीज़, तो इसमें वो सब चीज़ यूनिट के स्थान पर इन्वर्टर और कन्वर्टर का यूज़ किया जाता है, ठीक है। और यह जो यूनिट होती है वो नॉर्मली स्थिति में वो बैटरी को चार्ज करते रहती है, और जब पावर अवरुद्ध हो जाती है तो फिर चार्ज की गई बैटरी से आउटपुट में power supply दी जाती है। Line Interactive UPS का मेन यही काम है कि इसमें बहुत सारा सेक्शन जो है उसको हटा दिया जाता है और उसकी जगह पे इन्वर्टर कन्वर्टर का यूज़ किया जाता है, जैसे रेक्टिफायर इन्वर्टर ये सब चीज़ जो सेक्शन है उसको हटा करके एक ही चीज़ यूज़ किया जाता है, वो इन्वर्टर कन्वर्टर का, ठीक है। और ये लगातार बैटरी को चार्ज करते रहती है और हमें फिर आउटपुट मिलता रहता है। अगर एसी मेन सप्लाई अवरुद्ध हो गया तो बैटरी से हमें आउटपुट मिलता रहता है। और सामान्य स्थिति में जो ट्रांसफ़र स्विच होता है इसमें वो बंद रहता है और इनपुट में एसी जो मेन power supply लोड को प्रदान की जाती है, ठीक है। इस समय में इन्वर्टर कन्वर्टर यूनिट जो होता है वो कन्वर्टर की तरह कार्य करता है, और तब जो होता है वो इनपुट में जो एसी प्राप्त होता है, एसी सप्लाई, वो डीसी में परिवर्तित करके बैटरी को चार्ज करते रहती है, ठीक है। जब एसी मेन सप्लाई अवरुद्ध हो जाती है, मतलब जब एसी मेन सप्लाई रुक जाती है, तो यह विपरीत दिशा में कार्य करने लगता है, मतलब ऑपोजिट डायरेक्शन में ये काम करना शुरू कर देता है और ट्रांसफ़र स्विच ओपन हो जाता है। पहली स्थिति में क्या था, ट्रांसफ़र स्विच ऑफ रहता है, ठीक है। दूसरी स्थिति में जब एसी मेन सप्लाई अवरुद्ध हो जाती है, जब नहीं चलती है, तो ट्रांसफ़र स्विच ऑन हो जाता है और उस टाइम पे इन्वर्टर कन्वर्टर जो यूनिट होता है वो इन्वर्टर मतलब इन्वर्टर कन्वर्टर यूनिट इन्वर्टर की तरह कार्य करने लगता है, ठीक है।
तो जैसे ही वो इन्वर्टर की तरह कार्य करने लगेगा, ठीक है, तो यह बैटरी से प्राप्त जो भी डीसी रहता है उसको एसी में चेंज कर देगा और उसके बाद एसी मेन सप्लाई जो होती है वो लोड को मिल जाती है। इस यूपीएस में स्विच को ओपन होने में जो समय लगता है, ट्रांसफ़र स्विच को जो ओपन होने में समय लगता है, मतलब थोड़ा ये ज़्यादा टाइम लग जाता है, ठीक है, इसलिए इसमें जो ट्रांसफ़र टाइम होता है वो, मतलब ट्रांसफ़र टाइम तो सबके लिए महत्वपूर्ण घटक है ही, मेन पॉइंट ट्रांसफ़र टाइम तो होता ही है, ठीक है, लेकिन इसमें थोड़ा सा टाइम लग जाता है, तो इसका कह रहे हैं कि इसका ट्रांसफ़र टाइम थोड़ा सा होता है। इस यूपीएस का जो मेन लाभ है, जो हम कह सकते हैं इसका मेन एडवांटेज, ठीक है, वो ये है कि इन्वर्टर कन्वर्टर यूनिट जो होता है वो हमेशा लोड को से कनेक्ट रहता है, तो उसको पावर लगातार मिलता रहता है, ठीक है, और ये अच्छा आउटपुट भी देता है क्योंकि लगातार वो लोड से कनेक्ट है ना इन्वर्टर कन्वर्टर, उसके लिए फिर उसको रुकना नहीं पड़ रहा है, इधर उधर होना नहीं पड़ रहा है, कुछ टाइम भी नहीं लेता ये, इसलिए ये सही है। लेकिन हाँ, एक बहुत मेन बड़ा, बहुत बड़ा इसमें डिमेरिट है कि अगर इन्वर्टर कन्वर्टर जो सेक्शन है अगर उसमें ही किसी तरह की खराबी आ गई तो फिर ये लोड को पावर बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो इसमें मेन रोल यही होता है कि इन्वर्टर कन्वर्टर जो सर्किट है वो सही होना चाहिए, तो हमें लोड को लगातार पावर मिलता रहता है, ठीक है। और जैसे कि हम मतलब एक शॉर्ट में हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है, कि जैसे कीमत कंपैरिजन कर दे रहे हैं online UPS, offline UPS और लाइन इंटरप्टिव यूपीएस में, ठीक है। तो इनका जो दक्षता होता है, इफ़िशेंसी, तो online यूपीएस का इफ़िशेंसी लगभग 80% होता है, जो कि निम्न माना जाता है, ठीक है। Offline यूपीएस का हाई माना जाता है, 80% से ऊपर होता है, ठीक है। और Line Interactive यूपीएस का जो इफ़िशेंसी होता है वो 90% माना जाता है, 95%, ठीक है, 95% तक माना जाता है, 90 से 95% मान सकते हैं। तो इसको हम लोग बोल सकते हैं कि ये हाई है। तो इफ़िशेंसी किसका हाई होता है? Line Interactive यूपीएस का, ठीक है। उसके बाद जो आपका कीमत है वो हम लोग देख लेते हैं, तो सबसे ज़्यादा कीमत किसका होता है? Online यूपीएस का। देन फिर होता है हमारा Offline UPS का। हम्म Offline UPS सबसे कम आ जाती है कीमत में, online UPS सबसे ज़्यादा, और Line Interactive UPS जो है वो मिडिल में आती है। जो ट्रांजिशन टाइम होता है, जो टाइम जो स्विच करने में जो टाइम लगता है एक power supply से दूसरे पावर में, तो वो जो होता है वो Online UPS का सबसे अच्छा होता है। सबसे अच्छा इट मीन सबसे कम, यहाँ पे सबसे अच्छा का मतलब है सबसे कम होता है। तो सबसे कम किस में होता है? Online यूपीएस में। देन फिर उसके बाद किसमें होता है? Line Interactive यूपीएस में, और उसके बाद Offline UPS में, ठीक है। तो मतलब कि सबसे ज़्यादा टाइम कौन लिया? Offline UPS, ठीक है। फिर उसके बाद Line Interactive यूपीएस, और फिर लिया वो Online UPS, ठीक। तो ये हो गया हमारा मेन चीज़।
Online UPS, offline UPS और Line Interruptive UPS के बारे में। लेकिन यूपीएस के टाइप में ये तो वर्किंग का हो गया। वर्किंग में कितने टाइप के यूपीएस हुए? वर्किंग के आधार पर online UPS, offline UPS और Line Interruptive UPS. Then फिर हम ये भी तो देखे थे कि इनपुट के आधार पे, इनपुट के आधार पे भी तो यूपीएस था। इनपुट सप्लाई के अकॉर्डिंगली दो टाइप का यूपीएस था, ठीक है। वो कौन कौन सा था? सिंगल फेज यूपीएस और था थ्री फेज यूपीएस सिस्टम। ये हो गया आपका on the basis of input supply. तो हम लोग इनपुट सप्लाई के ऊपर देख लेते हैं। यह है single phase UPS system. Single phase UPS system मतलब हम ये कह सकते हैं कि इस सिस्टम में जो सप्लाई होता है वो 230 वोल्ट और 50 हर्ट्ज़ पर power supply दी जाती है। ये जो सिस्टम होता है इसमें power supply के लिए दो वायर का उपयोग किया जाता है, जिसमें कि एक फेज़ वायर और दूसरा जो वायर होता है वो न्यूट्रल वायर होता है, ठीक है। इसमें इनपुट में दो वायर फेज़ एवं न्यूट्रल होते ही हैं, जैसा मैंने आपको बताया, और इन वायरों के इनपुट टर्मिनल में साइड में जो होता है वो फ्यूज़ लगा होता है। और ओवर वोल्टेज की स्थिति में जब भी सर्किट को बचाना रहता है तो इसके बाद दोनों जो वायर होते हैं उसके बाद रेक्टिफायर मतलब साइड में जोड़े जाते हैं। रेक्टिफायर क्या करता है? रेक्टिफायर के आउटपुट को बैटरी एवं इन्वर्टर से जोड़ा जाता है। और जैसा कि फिगर में दिखाया गया है कि फेज और न्यूट्रल टर्मिनल के रूप में आउटपुट प्राप्त हो जाता है, ठीक है। आउटपुट में भी मतलब दो चीज़ दिखाया गया तो उसके रूप में ही आउटपुट हमें प्राप्त हो जाता है। यहाँ फिगर में देख सकते हैं आप, रुकिए मैं आपको बता रही हूँ। ये देखिए यहाँ से आउटपुट, ये है हमारा एक और एक ये हमारा न्यूट्रल, ठीक है। इसी के द्वारा हमारा इनपुट जाता है और इधर से आउटपुट हमें जो मिल जाता है, ठीक है। इसमें क्या हमने बताया था आपको कि इसमें दो वायर होते हैं, हम्म, एक होता है हमारा फेज का वायर, एक न्यूट्रल वायर। ये हमें 230 वोल्ट एसी देते हैं, ठीक। और इसके साथ साथ ये 50 हर्ट्ज़, हम्म, 50 हर्ट्ज़ की सप्लाई, power supply पर ये सारा चीज़ होता रहता है। इसके बाद हमारा जो आ जाएगा पोर्शन वो है हमारा ये सिंगल फेज यूपीएस। समरी में मैं आपको बताती हूँ, शायद आपको अच्छे से समझ ना आया हो तो मैं आपको एक बार फिर से अच्छे से समझाने की कोशिश करती हूँ, जो कि इनका मेन पॉइंट है सिंगल फेज यूपीएस सिस्टम का। सिंगल फेज यूपीएस सिस्टम का जो सप्लाई होता है वो होता है हमारा 230 वोल्ट, ठीक है, और 50 हर्ट्ज़। ये इसी पर काम करती है, हैं। और इसमें इस पावर प्रणाली में दो वायर होते हैं, ठीक। दो वायर कौन कौन से हुए, एक फेज़ वायर हो गया और एक न्यूट्रल वायर हो गया। इसके इनपुट में दो वायर फेज़ और न्यूट्रल जो यूज़ किए जाते हैं वो इनपुट में यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। और इन वायर के इनपुट टर्मिनल साइड में फ्यूज़ लगे होते हैं।
जो इनपुट टर्मिनल में होता है उसके साइड में हम लोगों का क्या होता है, फ्यूज़ लगा होता है, ठीक है, जो ओवर वोल्टेज की स्थिति में जो सर्किट रहता है उसको बचाता है। फ्यूज़ क्यों यूज़ किया जाता है? प्रोटेक्शन के लिए। तो जब इसमें जो दो वायर होते हैं न्यूट्रल और फेज, उसके इनपुट साइड में ही दो फ्यूज़ मतलब एक फ्यूज़ लगे होते हैं और वो जो फ्यूज़ होता है वो हमें प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। प्रोटेक्शन के लिए फ्यूज़ का यूज़ किया जाता है। तो मेनली इसमें एक ही चीज़ है, दो वायर का यूज़ किया जाता है सिंगल फेज यूपीएस में, ठीक है, एक न्यूट्रल एक फेज, 230 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी पे ये काम करता है। दूसरा हमारा आ जाता है three phase UPS system. Three phase UPS system में क्या है, इसमें क्या होता है कि 415 वोल्ट और 50 हर्ट्ज power supply दी जाती है थ्री फेज यूपीएस सिस्टम में, ठीक है। और इसमें जो power supply के लिए चार जो वायर का उपयोग करते हैं हम लोग, ठीक है, उसमें दो वायर का उपयोग किए थे फेज़ और न्यूट्रल, इसमें चार वायर का यूज़ करते हैं, जिसमें कि तीन जो होता है वो फेज़ वायर होता है और एक जो होता है वो न्यूट्रल वायर होता है। इसमें न्यूट्रल वायर का विभव जो होता है वो शून्य होता है, मतलब जीरो माना जाता है, ठीक है, और उसको ग्राउंड से कनेक्ट भी कर देते हैं, क्योंकि थ्री फेज जो है तो उसमें कौन कौन सा हो गया, तीन वायर हो गया ना, तो उस तीन वायर का कौन कौन सा कलर क्या होगा, आर वाई बी, मतलब रेड येलो और ब्लू, नीला, ठीक है। और जो न्यूट्रल होता है उसको एन से दर्शाया जाता है। थ्री फेज वोल्टेज की जो फ्रीक्वेंसी तथा उसका जो हाई होता है ना, उच्चतम माना मतलब कह सकते हैं कि उसकी फ्रीक्वेंसी हाई मानी जाती है, ठीक है, और उसको हाई रखा ही जाता है। और तीनों फेज वोल्टेज एक दूसरे के सापेक्ष एक तिहाई टाइम पीरियड से विस्थापित होते रहते हैं, ठीक। ये जो फिगर है ये हमारा थ्री फेज यूपीएस सिस्टम का फिगर है और इसमें तीन वायर होते हैं, तीन क्या चार वायर होते हैं, तीन तो हमारा फेज़ वायर हो गया और एक न्यूट्रल वायर हो गया। फेज़ वायर में तीन वायर कौन से हुए, आर वाई बी, मतलब रेड येलो और ब्लू, ठीक है। इसमें 415 वोल्ट दी जाती है, मतलब 415 वोल्ट सप्लाई होती है और 50 हर्ट्ज़ की power supply ये इसमें दी जाती है, ठीक है। ये हुआ थ्री फेज यूपीएस सिस्टम का कार्यप्रणाली। हम इसके बाद इसके बाद अब जो भी लेक्चर्स होंगे वो हम नेक्स्ट स्टेप में देखेंगे कि क्या है नहीं है, ठीक है। तब तक के लिए देख लेते हैं। Thank you.